प्रभु ईश्मसी के नाम में प्रभात वंदन कल के दिन के बारे में सोच के आज के दिन की खुशी नहीं प्राप्त करने वाले बहुत से लोग हैं मन में चिंता और चहरे पे व्याकुलता ऐसे लोगों पे होती है परमेश्वर पे आश्रे और परमेश्वर पे विश्वास हमको होना चाहिए मत्तीरचित्सु समाचार छटवा अध्याय उसके 34 वचन में प्रभु हमसे यो कहते है सो कल के लिए चिंता ना करो जो आखों के सामने रखा है उसको उठा के उपयोग करना नहीं है परमेश्वर का सभालना बलकी बिना देखे विश्वास में आगे बढ़ना वही है परमेश्वर पे आश्रे रखना इस सुभा हम परमेश्वर पर अपना आश्रे रखें आज के दिन में हम खुशी मनाएं इसके लिए परमेश्वर हमारी सहायता और हमें अनुग्रहित करें ही हमारी सुर्ग्य पिता परमेश्वर इस सुन्धर सुभा के लिए तेरस्तुती और धन्यवात करते हैं आज की सुभे परनेश्वर का आश्रे उनका प्रेम हम देखने पाएं और साथ ही पवित्रात्मा की अगवाई हम में होने पाएं प्रार्त्रा सुना इसके लिए था निवाद प्रभु इश्मसी के नाम से मांगते हैं एमेन